है तो यहां प्लोग कवर्ड़ जनेरेट हो चुका है अब हमें सबसे पहले ट्रीकार्ट में है ताकि हम टूल्स बना सकें हैं तो यहां पहले हमें स्बस्चेट काटटाट कि मिल गई है चलिए इसको मारते हैं ताकि हम बेड बना सकें चलिए अब सबसे पहले क्राफ्टिंग टेवल बना लेते हैं ताकि हम टूल्स बना सकें हमने आपने एक वोडन की पिकेक्स बना लिये चलिए अब सबसे पहले स्टोन माइन कर गया तो यहां पर मैं उपर आजाता हूँ ताकि मैं एक स्टोन की पिकेक्स बना सकाँ उससे जल भी माइनिंग होगी तो यहां से मैं अपना क्राफ्टिंग टेवल उठाके दुवारा माइनिंग पर निकल जाता हूँ और काफी सारे स्टोन इखटा करता हूँ माइनिंग पर जानुश पहले मुझे थोड़ा सा फूर्ड इखता करना था इसलिए मैं बहारी रुख जाता हूँ तो अब हम वापस से माइनिंग के लिए निकल जाते हैं काफी दर तक माइनिंग करने गाद अब मैं अपने लिए एक स्टोन और एक्स बना लेता हूँ बाहर आके तो यहां पर मैं अपने सारे सर्वैवल टूल्स बना के निकल जाता हूँ ट्री काटने के लिए काफी दर तक प्री काटने काट मुझे एक लामा दिखता है मैं इसको मारता हूँ ताकि मुझे लेदर मिल जाए तो अब मैं काफी दर तक फूड खता करता हूँ ताकि मेरा हंगर बार फूल रहे तो यहां पर मेरे पास इनफ बूल हो जाता है ताकि मैं अपने लिए एक बेड़ बना लूँ रात हो रहे थी इसलिए मुझे सोना था अगले दिन मैं जगे की तलाश में निकलता हूँ जहां मैं अपना घर बना सकूँ इसलिए मैं यहां से चला जाता हूँ काफी देर तक दोनने गयाद मुझे एक जगे मिल जाती है जहां मैं अपना घर बना सकता हूँ तो मैं यही रुखने का फैसला लेता हूँ आपको आपके फोन की कसम इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें अगला पार जल्ब ही आएगा अगला पार जल्ब ही आएगा